जान लेबू का है फिल्म का ऑन लिगेशन शूट चल ला है उसके बार में क्या कुछ कहना चाहिए इस तरह का आप सब्सक्राइब देखने वाले सारे स्वतागड को आडियोंस को दिल से हमारा प्यार भड़ा नमश्कार पढ़ नाम अश्लावलेकुम चैसे हैं आप लोग उमीद करती हूं कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे और उताईएगी क्या रोल तो भी हम लोग मढ़ में सूट नै इसमें रोल की बात बहुत होता है कि फैमिली में सब को सब के बीच में खेलने वाली कूदने वाली बहुत प्यारा कॉंसेप्ट है और बहुत मुक्खी भूमिका में मैं भी नजर आओंगी यह मैं अपने स्वथागड को नहीं बताना चाहूंगी कि यह चीज अगर में बता देती हूं तो सब को लगेगा कि चलो इसकृदार में है तो क्या देखने जाए तो यह सारी चीजे सब छुपा रहे हैं इसलिए कि हमारे ओडियन्स हमारे लिए अपने चहेते दिनेसलाल जी के लिए अपनी चहेती अक्षरा सिंग जी के लिए जाके ठीटर में इस पूरी कॉंसेप्ट को देख मनosh कुमार जी सो बहुत मज़ा आरा भी दिनेस जी जा भी रहे है तो बहुत अच्छा लग रहा दिनेस जी बहुत अच्छी एक्टर हैं बहुत कुछ सीखनी को मिलता है उसे बहुत पैसेंस बहुत सिनियर बहुत काम किये हैं उनकी मोवी देख देखके हम लोग मतलब बड हुए हैं सो उनकी एक्टिंग माइंड ब्लोईंग बहुत मस्त एक्टिंग करते हैं ऐसा लगता है कि कास ऐसा होता है जुनून बढ़ती है मतलब कि अंदर से वो चीजे निकलती है कि हम भी कर सकते हैं उनको देखके सो काफी सीखनी को मिलता है दिनेजी की डाइंसिंग बहु पुरी और्डियंस करती है उनका पूरा फाइंस पॉलिंग करता है तो मैं चोटी सी जोया की मैं भी उनकी डांस की उनकी एक्टिंग की उनकी डेलेबरी की उनकी हर इक उनकी खुपसूरती की मैं भी दिवानी हूँ बहुत अच्छे हैं दिनेज जी नेचर वाइस तो अबु भीया कहके बोलते हैं सबका रिस्पेक्ट करते हैं तो दिनेज जी बहुत ही अच्छे और अक्षरा जी की बात है तो अक्षरा भी जितना मुझे मोटिवेट की है इस सेट पे जितना मुझे चीजे सिखाई हैं उनकी एक्टिंग मतलब ऐसा लगता है कि पूरी लड तो लड़िकियों के लिए एक साथ साथ देखा जाया तो बहुत बड़ी मोटिवेशन एक बहुत बड़ी जिमदार एक सारी चीजों को आप लुक देख सकते हैं कि कितना सारा एस्ट्रगल कितना सारी प्रस्तितियां को सामना करते हुए And say so people say, you are walking a lot of conversation on people clean level, Hundle ku बोला जाये तो बहुत सारे श्ट्रगल बहुत सारे लडाईयां बहुत चरिश्गडे बहुत सारे एवरिटिंग बहुत सारी चीजों को सामना करते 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 खुद के पैर पे वो खड़ी हुई है उनकी डांसिंग की में बहुत बड़ी दिवानी है उनकी सिंगिंग की पूरी ओडियन्स हमारे दिवानी है मैं भी बहुत लाइक करती हूँ बहुत फॉलो करती हूं अक्षरादी को माशालला अक्षरादी को नजर ना लगे और ऐसी ही बड़ी सी बड़ी उचाईयों को हासिल करती रहें और आगे बड़े और हम लोग भी पीछे दढ़ती रहें फिल्म का टाइटल जान लेबू का किसका जान लेबू का आप लोग इसको जितना देखेंगे आप उस पे और जान लगा के देखनी की कोसिस करेंगे सारी चीजे और इसके सामने हम नहीं रख सकते कि कुछ चीजे होती है कि ठीटर में देखनी पर ही मज़ा आता है तो मैं चाहूंगी और मैं आप लोग उसी उमीद भी करूंगी कि आप लोग हमारे अलफाज सुन रहे होंगे और आप लोग ठीटर में जाके जरूर देखेंगे आज अक्षरादी का कल था हम लोग का साथ में कल सीन था बहुत मज़े की है रील चोगे रहे बहुत बना है अक्षरादी का जो जगे है वो कोई नहीं ले सकता उनकी जगे एकेले ही कायम है और मैं दुआ करती हूँ कि हमेशा कायम रहे आप लोग के प्यार से आप लोग के अश्रवाद से हमेशा उनको मिलती थी मिलती है और मिलती रहे तो बहुत अच्छा लगता है। दिनेश जी के साथ आपकी पहली फिल्म है या फिर आज भी पहले कर चुकी है आप ऐसा कुछ नई दिनेश जी के साथ मेरी फर्स्ट मोवी है और फर्स्ट मोवी में इतने फैंक हो गए कि बहुत जल्दी हमारी ओडियंस को मैं दूसरी फिल् सेमी की चीजे और खासकल के मुंबई में कोवीड-19 बहुत ही बढ़ चुका है मैं बता नहीं सकती अपनी लफजों से क्यूंकि आप लोग भी निउस देख रहे होंगे सो खुद को सुरच रखें खुद को कहीं भी जाएं तो मास्क हमारे प्यूडी सर जी मास्क सेनीटाइजर का सेवन करें सेम मतलब की हाई इस्तवाल करें सौरी ध्यान कहीं और भटक गया था कहीं भी जाएं मास्क लगाके जाएं और किसी भी चीज को छूने से पहले ख्याल रखेंगे, तो ही हम जीवीत रहेंगे, तो ही हम सारी महमारियों से बचेंगे और आगे भी डट के मुकाबला कर सकेंगे तो अपना ख्याल रखे, अपने फैमिली का ख्याल रखे इस सेम बाहर लिकलना बिल्कुल ही सही नहीं है कहीं भी आप लोग बाहर मत जाएए अपने घर में रहिए खाये, बनाये, यही ते एक मौका है घर में रहने का हाला कि वन एर हो गया घर में साथ ने दिताती बिताते सब लोग बोर हो गये लेकिन अभी कुछ नहीं कर सकते कोई रास्ता नहीं है तो अपना ख्याल रखे और अपने फैमिली के साथ घर में रहिए हेन वास करते रहिए और सेनिटाइजी उसकर से घर मास्क लगाए हम लोग एक्टिंग कर रहे हम लोग सेट पे हैं हम लोग इन सारी चीजों का ध्यान रख रहे है और खुद का ख्याल रख रहे है सो आप लोग भी अपना ख्याल रखे हमारी ओडियंस से यहीं उमीद है और मैं उमीद करती हूँ कि आप लेक हमारी अलफाज जरूर सुने होंगे। अब शक्ता थी जो वहां नहीं मिल सकता था वो गाने फिर हमको यहां पर आके करना पढ़ रहा है तो मुझे लगता है कि आज हो गया कल कंप्लीट हो जाएगी। जो इस फिल्म के डिरेक्टर हैं केडी जी दिनकर कपूर जी वो एक ऐसे निर्देशक हैं जिनकी फिल्म से मेरा नाम ही पढ़ गया निरहुआ रिक्षा वाला। इन्होंने ही बनाई थी निर्वा रिक्षा वाला और उसके अलावा भी ड्राइबर बाबू हम लोग ने किया था। उसके बाद बहुत सालों तक साथ में काम करने का मौका नहीं मिला। और उन्होंने लॉकडाउन का फाइदा उठा करके और दोनों को ही एक साथ लेके आए और जैसे लॉकडाउन खतम हुआ तुरंत जो है अमारी शूटिंग शुरू होगी यह फिल्म में अक्षरा सिंग जी है महिमा जी है और दोनों हिरोईन के बीच में मैं ऐसा फसा हूं कि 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 फाइनली मुझे ऐसा कहना पड़ जाता है कि मतलब अब जान ही ले लोगी क्या तो इसलिए वो मुवी का नाम ही है जान ले बुका की अब ठीटर में लगनी शुरू हो गए जैसा कि अभी अभी बिहार में भी फिल्म रिलीज हुई सभी हमारे खेसारी बाई की और एक मेरी फिल्म री रिलीज हुई जो पहले रिलीज हो चुकी ते फिर से बिहार में लगी थी उसका नाम रोमियो राजा तो थिएटर में फिल्मे लगनी शुरू हो गई हैं तो अब जो है हमारा भ्यूत्सा बढ़ गया क्योंकि जब तक लॉक्डाउन था तो ऐसा लगता था कि मतलब फिल्में बना के करेंगे क्या मतलब थिएटर में लोग आएंगे नहीं थिएटर मे चुकी ये ऐसा मुश्किल दोर है कोरोना का कि सावधानी बर इतने ही पड़ेगी पर सावधानियों के साथ में मास्क लगा करके और एक एक सीट छोड़ करके जिस तरह से गाइडलाइन सरकार की मिली है और उस तरह से अब फिल्में जब लगनी शुरू हो गई है तो हमारा बे उत्सा दुगना हो गया है फिल्मों को ले करके और बड़ी मेहनत के साथ में अच्छी फिल्में बना रहे हैं जान लिबू का बहुत ही शांदार फिल्म बनी है अक्षरा सिंग जी के साथ मुझे लगता है कि दिलेर के बाद ये दूसरा मौका है जब हम लोग साथ हाप पाए है और बड़ी अच्छी फिल्म बनी है आप देखेंगे तो आपको बहुत मज़ा आएगा और साथ में महिमा भी है तो शांदार गाने है फिल्म की कहानी बहुत अच्छी है मतलब फुल मसाला है फुल पैकेज है ठीटर वाली फिल्म है आपको ठीटर में देखने मज के जरूरी है जुकि हम शूटिंग पे हैं अभी तो मजबुरी है कि हम मास्क नहीं लगा सकते हैं पर हम जिए कोभीं टेष्ट करा के हÍ सेट पे काम कर रहा है है ताकी हमारे वह किसी अर को कोई परिशानी ना हो और जो बाकी टीम है वो लोग अपना मास्क लगा के रखते हैं तो आप लोगों से भी निवेदन है कि आप जहां पे रहें मास्क लगाएं हाथ सेनिटाइज करें और अपना ध्यान रखें अपने स्वास्त का ध्यान रखें क्योंकि जान है तो जहान है तो पुलसी दाजी के गाहों में एक फिल्म की शूटिंग करने, जिस फिल्म का नाम है फसल, उसके बाद मैं शूटिंग कर रहा हूँ, फसल के बाद, एक फिल्म है सपना चोदरी जी के साथ, मजनु, और मजनु की शूटिंग के बाद, अभी जो आर्मी की हम लोगों ने पारे डिरेक्टर है सुजित सिंग जी, उनकी दो फिल्मों की शूटिंग करनी है, और उसके बाद बारिस में, इस बार मैंने प्लान किया है, बरसात यहां ज्यादा होती शूटिंग नहीं हो पाती है, तो बारिस के समय, तीन महिने मैं लंडन में रहूंगा, और तीन फिल लोटने के बाद करूँगा फसल, और फसल के बाद एक फिल्म हम लोग प्लान कर रहे हैं, बहुत ही शांदार फिल्म, हमारे जो बिहार के थे, महंदर मिशिर, महंदर मिशिर जी के बारे में, जो यूपी बिहार के लोग हैं हो तो जानते ही हैं, पर एक ऐसे गायक थे, एक उनके गाने के आज भी लोग दिवाने हैं और उनके गाने को गायक लोग गाते भी हैं और गायक के साथ साथ एक करांतिकारी भी थे देशभक्त भी थे और किस तरह से उन्होंने आजादी की लडाई में अपना यूगदान दिया था उनके उपर एक बायोपिक बन रही है जो तो आपकी बेस्ट फिल्म लगी तो अच्छा लगता है फिर से हम लोगोंने चो कि हमारे रंजन सर बहुत ब्यस्त रहते हैं तीवी में उनको समय निकालना बड़ा मुश्किल काम होता है फिर भी हम लोगोंने रिक्वेस्ट किया कि ये फिल्म तो हम लोग चाहते हैं अमारे अपर कारण ये है कि हमारे दर्शक भी सबसे ज्यादा है जो तो वुच्पूरी सीनेमा है उसके दरशक जो है ही आपको सिर्फ हिंदूस्तान में नहीं एक अब बहू किसी हम जाता है।